इस वीडियो में हम समझेंगे अध्याय आर्थ कानून और सामाजिक न्याय शुरू करते हैं वन परिचे ये पैराग्राफ, कानून, सामाजिक न्याय और श्रम सुरक्षा और पर्यावरन से संबंधित विभीन मुद्दों के बीच संबंधों पर चर्चा करते हैं सात्वी कक्षा की किताब से स्टोरी ओफ ए शर्ट का उलेक एक उदाहरन के रूप में किया गया है ताकि यह समझाया जा सके कि बजार कपास उतपादकों को शर्ट खरीदारों से कैसे जोड़ते हैं और इस श्रिंखला में हर कदम पर खरीद और विख्री कैसे होती है 2. शोषन रोखने के कानून बाजार अक्सर शोषनकारी होते हैं जो श्रमिकों, उपभोकताओं और उत्पादकों को प्रभावित करते हैं। इस तरह के शोशन को रोखने के लिए सरकार ऐसे कानून बनाती है जिनका उद्देश्य बाजारों में अनुचित प्रथाओं को कम करना है। 3. श्रमिकों के वेतन पर ध्यान दें। निजी कमपनियां और व्यवसाई अधिक्तम लाप कमाने के इच्छुक होते हैं, जिससे कभी-कभी श्रमिकों के साथ अनुचित व्यवहार हो सकता है। जैसे की वेतन रोकना, नियुनतम वेतन जैसे कानून ये सुनिश्चित करने के लिए बनाए गए हैं कि श्रमिकों को उचित भुगतान किया जाए और निर्दिष्ट नियुनतम वेतन से कम न हो। 4. उतपादकों और उपभोकताओं की सुरक्षा करने वाले कानून श्रमिकों के समान, कानून भी उतपादकों और उपभोकताओं के हितों की रक्षा करते हैं। 5. कानून प्रवर्तन का महत्व, कानून बनाना ही काफी नहीं है। सरकार को इन कानूनों को लागू करना होगा। प्रवर्तन विशेश रूप से महत्वपूर्ण है जब कानूनों का उद्देश्य कमजोर व्यक्तियों या समूहों को अधिक शक्तिशाली संस्थाओं। जैसे नियोकताओं से श्रमिकों की रक्षा करना है। ये सुनिश्चित करने के लिए कानून लागू किये जाने चाहिए कि व्यक्ति या निजी कमपनियां उनका पालन करें। 6. सरकार और समविधान की भूमिका सामाजिक म्याय सुनिश्चित करने के लिए इन कानूनों को बनाने, लागू करने और बनाए रखने में सरकार की भूमे का आवश्यक है इन में से कई कानून भारतिय सम्विधान द्वारा गारटी कृत मौलिक अधिकारों में निहित हैं जैसे शोशन के खिलाफ अधिकार और बाल श्रम पर प्रतिबंद, सरकार की जिम्मेदारी इन अधिकारों की रक्षा करना और समाज में निश्पक्ष व्यवहार सुनिश्चित करना है साथ, श्रमिक का मूलिय और सुरक्षा मानक यूनियन कारबाइट जैसी विदेशी कमपनियां सस्ती श्रम लागत और कम सुरक्षा मानकों के कारण भारत में सयंत्र स्थापित करती हैं मुनाफे को अधिक्तम करने के लिए सुरक्षा शर्तों से समझोता सहित लागत में कटोती के उपायों का उप्योग किया जाता है विदेशी सयंत्रों में सुरक्षा मानक भारत से काफी भिन होते हैं जो भारती श्रमिकों के कल्यान को प्रभावित करते हैं 8. सुरक्षा कानूनों का प्रवर्तन भारत में सुरक्षा कानून कमजोर थे और उन्हें परियाप्त रूप से लागू नहीं किया गया था सरकारी अधिकारियों और निजी कमपनियों ने अकसर सुरक्षा नियमों की अवहेलना की और सरकारी निरीक्षकों ने असुरक्षित प्रक्रियाओं को मंजूरी दे दी सुरक्षा कानूनों को लागू करने और नाग्रिकों की सुरक्षा में सरकार की भूमिका पूरी नहीं हुई 9. पर्यावरन की रक्षा के लिए नए कानून भोपाल आपदा ने भारत में पर्यावरण कानूनों की आवश्यक्ता पर प्रकाश डाला। पर्यावरण कानूनों की कमी के कारण पर्यावरण अक्सर बिना किसी प्रतिबंध के प्रदूशित होता था। परियावरन ये क्षती के लिए प्रदूशकों को जिम्मीदार ठहराने के लिए नए कानून पेश किये गए। और स्वस्त परियावरन के मेहत्व को अदालतों द्वारा मान्यता दी गई। सरकार की भूमिका प्रदूशन पर अंकुष लगाने और पर्यावरन की रक्षा के लिए कानून और प्रक्रियाय स्थापित करना है 10. निशकर्ष और कार्रवाई का आहवान लोगों को अनुचित प्रथाओं और शोशन से बचाने के लिए कानून विभिन संदर्भू में महत्वपूर्ण है सरकार इन कानूनों को बनाने लागू करने और बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है लोगों की मांद्यें और दबाव निजी कमपनियों और सरकार दोनों को समाज के सर्वोत्तम हित में कार्य करने के लिए प्रभावित कर सकते हैं अध्याय श्रमिकों के अधिकारों की रक्षा के लिए मजबूत कानूनों और सभी के लिए जीवन का अधिकार सुनिश्चित करने के लिए एक स्वस्थ वातावरण की आवश्यक्ता पर जोर देता है ये अध्याय विशेश रूप से श्रम सुरक्षा और पर्यावरण से संबंधित क्षेत्रों में सामाजिक न्याय को बढ़ावा देने में कानून की भूमिका पर अंतरद्रिष्टी प्रदान करते हैं व्यक्तियों के अधिकारों और कल्यान की सुरक्षा के लिए इन कानूनों को लागू करने और मजबूत करने में सरकार की भूमिका आवश्यक है धन्यवाद